बच्चों, पिछली तासिका के समय हमने यादों के झरोखे से इस पाठ के शब्दार्थ, पाठबोध में मौखिक, लिखित प्रश्न तथा सही उत्तर पर सही का निशान लगाए इन प्रश्नों के सवाल और जवाब हमने देखे थे। अब हम पन्ना नंबर अठारह पर सोचे और बताए इन प्रश्नों की ओर ध्यान देंगे, इसकी चर्चा करेंगे। सोचे और बताए, इसमें पहला उपप्रश्न क, कलाम का सपना था कि वे आकाश में ऊंची उड़ान भरे। आपका सपना क्या है, उसे पूरा करने के लिए आप क्या करेंगे? बच्चों, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, इनका सपना था आकाश में ऊंची उड़ान भरना, जैसे उन्होंने समुद्र तट पर कुछ आकाश में पंछी मंडराते देखे थे। इन्हीं पंछी यानी पक्षियों को देखकर उन्होंने अपना सपना तय किया और उस सपने को उन्होंने कठिन मेहनत और परिश्रम से पूरा किया और अपने शिक्षक का आदर्श रूप डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम बन गए। उसी तरह हमें भी अच्छे सपने देखकर उन सपनों को पूरा करने के लिए हमें कठिन मेहनत और परिश्रम करना पड़ेगा, साथ में अच्छे कार्य करने पड़ेंगे और यह करने के लिए हमें अच्छी पढ़ाई करना ही ज़रूरी है। कड़ी मेहनत, अच्छी पढ़ाई और बड़ों का आदर्श लेकर हमें कलाम जैसे आदर्श बनना है और हमारे सामने एक ऐसा सपना होना चाहिए जिस सपने को पूरा करने के लिए हमें दिन रात एक करें और वो मुकाम हम हासिल करें। इस तरह कलाम जी ने सपना पूरा किया था, उसी तरह हम भी कलाम जी की तरह कुछ न कुछ नया बन के पूरा करने की कोशिश करेंगे। क के बाद ख, अपना लक्ष्य प्राप्त करने के लिए एक विद्यार्थी में क्या क्या गुण होने चाहिए? अपना लक्ष्य प्राप्त करने के लिए doctor A P J Abdul Kalam की तरह हमें अच्छे सपने देखने होंगे, उसे पूरा करने के लिए मेहनत करनी होगी, कठिन परिश्रम की आदत ज़रूरी है, अच्छी पढ़ाई करनी होगी। जैसे कलाम जी के आदर्श शिक्षक थे अय्यादुरई सोलोमन तथा उनके और भी कई शिक्षक थे जिनका आदर्श उन्होंने लिया और अपने काम में उन्होंने सफलता हासिल की। इसलिए अपना लक्ष्य प्राप्त करने के लिए एक विद्यार्थी में कठिन मेहनत करने का गुण होना चाहिए। अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए अच्छी पढ़ाई करना ज़रूरी है। बड़े लोगों के आदर्श हमें लेना ज़रूरी है। साथ में सपने देखते समय हमें उन सपनों को पूरा करने के लिए हमारा हौसला, विश्वास और एकाग्रता से काम लेना है। इसी तरह हम doctor A P J Abdul Kalam की तरह अच्छे एक शिक्षक, एक अच्छे राजनीतिक व्यक्ति, एक अच्छे वैज्ञानिक, एक अच्छे साहित्यिक और एक अच्छे इंसान, इस तरह के गुण हमें आगे ले जा सकते हैं। इसलिए अपना लक्ष्य प्राप्त करने के लिए एक विद्यार्थी में अच्छे गुण होना ज़रूरी है। इसके बाद भाषा ज्ञान के अंतर्गत यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं। इन प्रश्नों के जवाब हमें वर्कबुक में लिखकर फिर सुंदर हस्ताक्षरों में अपने नोटबुक में लिखकर मुझे सेंड करने यानी व्हाट्सएप के माध्यम से भेजने हैं। अब भाषा ज्ञान के अंतर्गत कौन से प्रश्न दिए गए हैं? भाषा ज्ञान यानी उस भाषा को अच्छी तरह से बोलने लिखने के लिए उस भाषा का व्याकरण हमें ज़रूर पढ़ना आवश्यक है। इसलिए भाषा ज्ञान के माध्यम से हम प्रयत्नपूर्वक उस भाषा को अच्छी तरह से बोल सकते हैं, समझ सकते हैं और लिख भी सकते हैं। भाषा ज्ञान के अंतर्गत पहला जो प्रश्न है यहाँ पे दिया गया है, हिंदी में कुछ उपसर्ग अन्य भाषाओं यानी अरबी, फारसी, अंग्रेजी आदि के भी है, क्योंकि इन भाषाओं के शब्द हिंदी में ग्रहण कर लिए गए हैं। अरबी फारसी के उपसर्ग जैसे अल, अलबेला, कम, कमज़ोर, खुश, खुशकिस्मत, गैर, गैर कानूनी, ना, नालायक, बद, बदबू, सर, सरपंच, हम, हम उम्र, हर, हरपल आदि। यहाँ पे हिंदी में मूल शब्दों के पीछे उपसर्ग लगाए जैसे अल, अलबेला, कम, जोर, खुश, खुशकिस्मत, गैर कानूनी, ना, नालायक, बद, बदबू, सर, सरपंच, हम, हम उम्र, हर, हर पल आदि यहाँ पे उपसर्ग लगाए गए हैं। इन उपसर्गों के माध्यम से अन्य भाषा से आए हुए शब्द यहाँ पर हम हिंदी भाषा में ग्रहण करते हैं और उसका उच्चारण भी करते हैं। अब आप नीचे दिए गए वाक्यांशों की सहायता से खाली वर्गों को भरकर बे कोष्टक में बिना के अर्थ में उपसर्ग वाले शब्द बनाए। जैसे बे को लेकर बिना अर्थ के उपसर्ग लगाने के बाद जो शब्द तैयार होते हैं उन शब्दों को देखिए। जैसे जिसे कोई फिक्र न हो बेफिक्र, जिसे कोई फिक्र न हो तो उसके लिए शब्द है बेफिक्र। नीचे जिसकी कोई हद न हो बेहद। देखो, जिसकी कोई हद न हो वो शब्द है बेहद। जिसका कोई हिसाब न हो बेमिसाल या बेहिसाब।
या बेहिसाब। देखो, जिसका कोई हिसाब न हो उसे कहते हैं बेहिसाब। बेहिसाब। आगे का शब्द, जो काबू में न हो बेकाबू। जो काबू में न हो उसे बेकाबू कहते हैं। नीचे, जिसे किसी बात की शर्म न हो बेशर्म। जिसे किसी बात की शर्म न हो उसे बेशर्म कहते हैं। जिसके बारे में शक न हो बेशक। जिसके बारे में हमें कोई शक नहीं होता है उसे हम क्या कहते हैं? बेशक। इस तरह से हमें उपसर्ग के माध्यम से बे को लेकर हम क्या करते हैं? उपसर्ग वाले शब्द बनाते हैं, जैसे यहाँ पे बनाए गए हैं। और एक बार मैं इसका जिक्र करता हूँ। जिसे कोई फिक्र न हो, जिसे कोई फिक्र नहीं होती उसे क्या कहा जाता है? बेफिक्र। जिसकी कोई हद न हो बेहद। जिसका कोई हिसाब न हो बेहिसाब। जो काबू में न हो बेकाबू। जिसे किसी बात की शर्म न हो बेशर्म। जिसके बारे में शक न हो बेशक। इसी तरह हिंदी का अ उपसर्ग लगाकर पांच शब्द लिखे। देखो, इसी तरह हिंदी का अ उपसर्ग लगाकर पांच शब्द लिखे। जैसे यहाँ पे भिन्न इस शब्द को अ उपसर्ग लगा है, अभिन्न। उसके बाद अपमान, उसके बाद अपराध, उसके बाद अभिमान, उसके बाद अवसर। इसी तरह हिंदी में अ उपसर्ग लगाकर हमने क्या किए, पांच शब्द बनाए। वो शब्द ऐसे, जैसे पहला शब्द यहाँ पे दिया गया है अभिन्न, दूसरा अपमान, तीसरा अपराध, चौथा अभिमान और पांचवा अवसर। इन शब्दों को आपको क्या करना है, लिखना है। कैसे लिखना है, अ के बाद उपसर्ग लगाकर शब्द लिखने हैं। जैसे और एक बार मैं पढ़ता हूँ, अभिन्न, अपमान, अपराध, अभिमान और अवसर। भाषा ज्ञान के अंतर्गत दूसरा प्रश्न देखिए।
निम्नलिखित वाक्यों में कारक को रेखांकित कर उनके भेद लिखे। देखो, निम्नलिखित वाक्यों में कारक को रेखांकित कर उनके भेद लिखिए। भेद यानी उसमें जो अंतर होता है, भिन्नता होती है। जैसे दो वाक्यों को जोड़ने के लिए, दो शब्दों को जोड़ने के लिए, अर्थ में परिवर्तन लाने के लिए यहाँ पे कारक लगाए जाते हैं वाक्यों में। जैसे यहाँ पे दिए देखो, दूसरा प्रश्न भाषा ज्ञान के अंतर्गत निम्नलिखित वाक्यों में कारक को रेखांकित कर उनके भेद लिखिए। भेद यानी फर्क। पहला क, हम लोग अपने पुश्तैनी घर में रहते थे। अब यहाँ पे कहाँ रहते थे? पुश्तैनी घर में। में यानी अधिकरण कारक, क्योंकि पुश्तैनी का माध्यम से उनको वो घर मिला था रहने के लिए, जिसे हम वारसा भी कहते हैं परंपरा के अनुसार। हम लोग अपने पुश्तैनी घर में रहते थे। यहाँ पे में जो कारक है वो अधिकरण कारक है, क्योंकि वो रहने का हमें क्या करता है, पुश्तैनी घर में रहने का अधिकार जताता है। क के बाद ख, मेरे पिता लकड़ी की नौकाएं बनाते थे। देखो, लकड़ी का संबंध किससे है? नौकाएं बनाने से। तो यहाँ पे क्या है, संबंध जताया गया है, जैसे कि इस शब्द के माध्यम से, कि यानी कारक के माध्यम से। तो क के बाद ख, मेरे पिता लकड़ी की नौकाएं बनाते थे, कि यानी संबंध कारक। यहाँ पे संबंध जताया है लकड़ी का नौकाएं बनाने से। क ख के बाद ग, मैंने पांचवी कक्षा उत्तीर्ण कर ली थी। किसने? मैंने। कौन सी कक्षा उत्तीर्ण की थी? पांचवी कक्षा। अब पांचवी कक्षा के बाद वो कहा जाएगा? छठी में। लेकिन कब? पांचवी कक्षा में उत्तीर्ण होने के बाद, यानी अधिकरण कारक, अधिकार वाणी से उन्होंने जताया है, हम्म, कर ली थी। तो वाक्य देखिए, ग, मैंने पांचवी कक्षा उत्तीर्ण कर ली थी। यहाँ पे कर के नीचे अंडरलाइन देकर अधिकरण कारक लिखिए। क ख ग के बाद घ, पिताजी हम चारों भाइयों को मस्जिद ले गए। कहाँ ले गए? मस्जिद। कितने भाइयों को? चारों। यहाँ पे संप्रदान कारक, यहाँ पे संप्रदान कारक, चारों भाइयों को, सभी को लेके गए क्या वो? चारों। हम्म, पिताजी हम चारों भाइयों को मस्जिद ले गए, यानी यहाँ पे संप्रदान कारक है, क्योंकि यहाँ पे को प्रत्यय आ गया है। हम्म, तो यहाँ पे को प्रत्यय आने को यहाँ पे संप्रदान कारक कहा जाता है या फिर संप्रदान कारक वो होता है। जैसे पिताजी हम चारों भाइयों को मस्जिद ले गए। पिताजी कितने भाइयों को ले गए? चारों। हम्म, चारों को, चारों भाइयों को मस्जिद ले गए, इसलिए यहाँ पे संबंध जाता है चार भाइयों का को, यानी संप्रदान कारक। यहाँ पे को को अंडरलाइन कीजिए और कारक में लिखिए संप्रदान कारक। अब क ख ग घ के बाद ड। मैं अपने घर से दूर चला गया। मैं किसके घर से दूर चला गया? अपने घर से दूर चला गया। यहाँ पे से, से का मतलब है करण कारक। कुछ ना कुछ कारण हो गया ना, यूँ ही थोड़ी घर छोड़ के चला जाता है आदमी। तो मैं अपने घर से कहाँ चला गया? दूर चला गया। तो यहाँ पे क्या है ये? अपादान कारक है, क्योंकि यहाँ पे अपादान कारक चिन्ह से जिस शब्द के साथ विभक्ति आती है उसे दूसरी चीज के अलग होने का बोध होता है। अलगाव होने का, पहले चीज से दूसरी चीज से अलगाव होने का बोध होता है। जैसे यहाँ पे मैं अपने घर से दूर चला गया, कहाँ से चला गया? मैं अपने घर से दूर चला गया, यानी घर से दूर चला गया, इसलिए यहाँ पे क्या है, अलगाव बताने के लिए कारक चिन्ह का उपयोग किया गया है और वो कारक चिन्ह है से। तो उसके आगे लिखिए अपादान कारक। तो वाक्य कैसा है देखो, मैं अपने घर से दूर चला गया, से के नीचे अंडरलाइन के अधोरेखित कीजिए और आगे लिखिए अपादान कारक। इस तरह से निम्नलिखित वाक्यों में कारक को रेखांकित करके उनके भेद हमने लिखे हैं। अब इसका डेफिनेशन के माध्यम से जब हम देखते हैं, जैसे ने, को, से को, से, का, की, के, में, पर, है, अरे, अजी, ये सब क्या है? कारक है। और एक कारक का काम क्या है देखिए, इसके लिए एक डेफिनेशन व्याख्या मैं आपके सामने रखता हूँ, तब कहीं जाकर आप इसका पता चलेगा। और इसे आप लोग अच्छी तरह से सुन भी ले और अपने नोटबुक में अच्छी तरह से लिख कर भी रखे। कारक की डेफिनेशन यानी व्याख्या देखिए। संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप द्वारा इसका संबंध वाक्य में आए हुए अन्य शब्दों के साथ व्यक्त होता है, इस रूप को कारक कहते हैं। देखो, कारक की व्याख्या पढ़ने के बाद आपके समझ में आ जाएगा कारक किसे कहते हैं। जैसे संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप द्वारा इसका संबंध वाक्य में आए हुए अन्य शब्दों के साथ व्यक्त होता है, इस रूप को कारक कहते हैं। और ये कारक कौन से होते हैं? जैसे ने यानी कर्ता कारक, को यानी कर्म कारक, से यानी करण कारक, को यानी संप्रदान कारक, से यानी अपादान कारक, का, की, के यानी संबंध कारक, में, पर अधिकरण कारक, है, अरे, अजी संबोधन कारक। ये जो कारक है, इन कारकों का काम है नाम सर्वनाम यानी संज्ञा अथवा सर्वनाम के साथ जिस रूप द्वारा इसका संबंध वाक्य में आए हुए शब्दों के साथ व्यक्त होता है, इस रूप को कारक कहते हैं। कारकों के अलावा उस वाक्य का अर्थ हमें समझ में नहीं आता है कि वाक्य किसने, किसको, किस लिए कहा है, कहा गया है, यह हमें समझ में नहीं आता है। जैसे यहाँ पे एक उदाहरण है, मैं मुखोद्गत यानी मुख की सहायता से आपके सामने रखता हूँ। कर्ता कारक यानी क्या? ने। राम ने रोटी खाई। रोटी किसने खाई? राम ने। हम्म, खाने के, रोटी खाने की क्रिया की है उसने, किसने? राम ने। तो यहाँ पे कर्ता कौन है? ने। कर्ता कारक राम ने रोटी खाई, ने के नीचे अधोरेखित रेखा करे।
इस तरह से आप लोग कारक के छोटे छोटे वाक्य अच्छी तरह से बना सकते हैं। यहाँ पर जैसे हम लोगों ने बनाए हैं। और एक बार देखिए, निम्नलिखित वाक्यों में कारक को रेखांकित कर उनके भेद लिखिए। जैसे पहला वाक्य क, हम लोग अपने पुश्तैनी घर में रहते थे। मैं के नीचे अंडरलाइन देकर आगे लिखिए अधिकरण कारक, क्योंकि पुश्तैनी घर में रहने का अधिकार है तो ये अधिकरण कारक। ख, मेरे पिता लकड़ी की नौकाएँ बनाते थे। लकड़ी का संबंध नौकाएँ से है तो संबंध कारक। मैंने पांचवी कक्षा उत्तीर्ण कर ली थी। किसने? मैंने। अधिकरण कारक। कर ली थी, कर के नीचे अधोरेखित कीजिए। पिताजी हम चारों भाइयों को मस्जिद ले गए। देखो पिताजी हमें चारों भाइयों को कहाँ लेके गए? मस्जिद। कितने? चारों भाइयों को, यानी संप्रदान कारक। एक से ज्यादा है इसलिए संप्रदान कारक। आगे, मैं अपने घर से दूर चला गया। देखो मैं अपने घर से दूर चला गया, मैं अपना घर छोड़ के कहीं दूर चला गया, यहाँ स्थान का संबंध है और अधिकरण वाणी से कहा गया है। मैं अपने घर से यानी मेरे घर से मैं बाहर चला गया हूँ, तो यहाँ पे अपादान कारक है। और यहाँ पे मैं अपने घर से दूर चला गया, से के नीचे अधोरेखित कर आगे लिखिए अपादान कारक। इस तरह से आप लोग कारकों को पहचान कर उसके कारक वह कौन से वर्ग में आता है उसका आप लोग लेखन कर सकते हैं। अब आगे देखिए पन्ना क्रमांक 19 पर, वाक्यांश को उसके लिए दिए एक शब्द से जोड़े। देखो आपके सामने वाक्य रखे हैं, इन वाक्यों को आपको क्या करना है, पढ़ना है। इसलिए पेयर विथ वन वर्ड्स, एक वाक्य के लिए आपको एक शब्द यहाँ पे बताना है, जो आपको सही है ना उसे यहाँ पे लिखना है और बताना भी है। वाक्यांश को उसके लिए दिए एक शब्द से जोड़े, जैसे पेयर विथ वन वर्ड्स, जो अपनी ओर खींचे उसे क्या कहते हैं, आकर्षक। जो अपनी ओर खींचे वह आकर्षक। धर्म में विश्वास रखने वाला धार्मिक, धर्म में विश्वास रखने वाला धार्मिक।
उसके बाद परंपरा से जुड़ा हुआ पारंपरिक, देखो परंपरा से जुड़ा हुआ पारंपरिक, जिसे भुलाया न जा सके, अविस्मरणीय, बरोबर सामने दिए क्या है उसके, बराबर सामने दिया गया है वो शब्द, जिसे भुलाया न जा सके वो अविस्मरणीय। तेज बुद्धि वाला कुशाग्र बुद्धि का, तेज बुद्धि वाला यानी कुशाग्र बुद्धि। इस तरह से आपको क्या करना है, यहाँ पे वाक्यांश के लिए जो योग्य शब्द लगता है उस शब्दों का उस वाक्यों के सामने जिक्र करना है और उसके बाद उसे लिखना है, जैसे यहाँ पर लिखे गए हैं। जो अपनी ओर खींचे वह आकर्षक, धर्म में विश्वास रखने वाला धार्मिक, परंपरा से जुड़ा हुआ पारंपरिक, जिसे भुलाया न जा सके अविस्मरणीय, तेज बुद्धि वाला कुशाग्र बुद्धि। अब पन्ना नंबर 19 पर तीसरा प्रश्न होने के बाद भाषा ज्ञान के अंतर्गत चौथा प्रश्न है, शब्दों के अर्थ समझकर वाक्य बनाए। बहुत बार ऐसा होता है शब्दों का उच्चारण समान किया जाता है, सुनने में भी उसी तरह से आता है, लेकिन लिखते समय उसका अर्थ भिन्न होता है। तो यहाँ पे शब्दों के अर्थ समझकर वाक्य बनाए। समश्रुत भिन्नार्थक शब्द उच्चारण और वर्तनी दोनों दृष्टि से बहुत कुछ समान प्रतीत होते हैं। समान प्रतीत होते हैं यानी समान दिखाई देते हैं, समान उच्चारण होता है, लेकिन उसका अर्थ अलग होता है। इसलिए यहाँ पे एक शब्द जिसका उच्चारण बहुत ही लंबा चौड़ा है, समश्रुत भिन्नार्थक शब्द। समश्रुत यानी सुनने को समान लगते हैं लेकिन उसका अर्थ भिन्न होता है, इसलिए समश्रुत भिन्नार्थक। ऐसे शब्दों को हमें क्या करना है, वाक्यों में परिवर्तित करना है, यानी उन शब्दों को लेकर हमें वाक्य बनाना है। जैसे यहाँ पे मैंने वाक्य बनाए हैं, लक्ष्य यानी लाख, भगवान का लाख लाख शुक्र है।
लक्ष्य यानी लक्ष्य हासिल करना, मिलना। और यहाँ पे लाख यानी शुक्र मनाना। तो यहाँ पे लक्ष्य इस शब्द का अर्थ लाख भी होता है। तो लाख शब्दों को लेकर हम वाक्य बनाते हैं, भगवान का लाख लाख शुक्र है। लक्ष्य लक्ष्य यानी उद्देश्य, हमारे उद्देश्य में हमें सफल होना, लक्ष्य यानी उद्देश्य। अब उद्देश्य इस शब्द को लेकर हम वाक्य बनाएंगे, हमें हमारा उद्देश्य सफल करना है। हमें हमारा उद्देश्य सफल करना है। अचार, अब यहाँ पे अचार जो है आम का या नींबू का अचार, जो खाने के लिए खाना खाते समय हम क्या करते हैं, उसका इस्तेमाल करते हैं, उसे खाते हैं। अचार यानी आम का या नींबू का। तो हम वाक्य बनाएंगे, आम नींबू का अचार अच्छा है। आम और नींबू का अचार अच्छा है। आचार यानी आचरण, व्यवहार। देखो आचार अलग जो खाने वाला है, आचार यानी आचरण करना, वर्तन करना, व्यवहार करना। तो यहाँ पे वाक्य देखिए, भक्ति का आचरण बहुत ही अच्छा है। भक्ति यानी व्यक्ति का आचरण बहुत ही अच्छा है। इसीलिए ज्ञानेश्वर महाराज जी ने कहा था मराठी में, जो बोले तैसा चाले त्याची वंदावी पावले। जिस व्यक्ति का आचरण अच्छा होता है, जो हमेशा कथनी और करनी में अर्थ, अंतर नहीं रखता है, उसी प्रकार का आचरण व्यवहार, भक्ति का आचरण बहुत ही अच्छा है। गुरु यानी शिक्षक, गुर यानी उपाय। तो वाक्य देखिए, गुरु यानी शिक्षक के लिए वाक्य, शिक्षक भगवान का रूप होते हैं। गुरु यानी शिक्षक, शिक्षक भगवान का रूप होते हैं। गुर यानी उपाय, यानी जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो मरीज वो कहता है कि मुझे ये हो गया वो गया है, तो डॉक्टर उसके उपाय दवाई देकर उपाय बताते हैं। गुर यानी उपाय, अच्छा व्यक्ति बनना है तो अच्छी पढ़ाई करना ही एकमात्र उपाय है। देखो गुर यानी उपाय, अच्छा व्यक्ति बनना है तो अच्छी पढ़ाई करना ही एकमात्र उपाय है।
उपाय। इस तरह से हम समश्रुत भिन्नार्थक शब्द उच्चारण और वर्तनी दोनों दृष्टियों से बहुत कुछ समान प्रतीत होते हैं, परंतु उनके अर्थ भिन्न होते हैं। इन्हें समश्रुत भिन्नार्थक शब्द कहते हैं, जैसे लक्ष्य लाख, लक्ष्य यानी उद्देश्य, आचार यानी नियमों का आचार, नियम का आचार, आचार यानी आचरण व्यवहार, गुरु यानी शिक्षक, गुर यानी उपाय। इस तरह से हम सोचे और बताए भाषा ज्ञान के अंतर्गत यादों के झरोखे से इस पाठ के माध्यम से हमने कुछ प्रश्नों के उपप्रश्नों का सवाल जवाब प्रश्न उत्तरों समेत इसका हमने जिक्र किया है, इसकी पढ़ाई की है, इसे सुना है। अब ये इसे आपको क्या करना है, वर्कबुक में लिखकर अच्छी तरह से सुंदर हस्ताक्षर में कॉपी में लिखकर मुझे व्हाट्सएप के माध्यम से सेंड करना है। अब पन्ना क्रमांक 19 पर ही कुछ करने को कुछ उपक्रम हमें इस पाठ को लेकर उसका जिक्र यहाँ पे दिया है, क्योंकि इसकी पढ़ाई हम करें, अध्ययन करें और हमारे भी अब्दुल कलाम जी की तरह विचार हो, उसकी तरह उन्हीं की राह पर, उन्हीं की नींव पर हम भी आगे बढ़े। कुछ करने को इसमें कुल मिला के तीन प्रश्न दिए गए हैं, जिनके उत्तर देखिए। एक, नासा क्या है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करें और लिखें। जैसे आपको पता है नासा एक संगठन है नेशनल स्तर पर। नासा का मतलब है full form meaning National Aeronautics Space Administration. NASA क्या है? नासा एक संस्था है और ये स्पेस रिसर्च के माध्यम से विश्व स्तर पर कार्य करती है, जिसका फुल फॉर्म है नेशनल एरोनॉटिक्स स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन। और इसकी जानकारी आप लोगों को क्या करनी है, वीडियोस के माध्यम से देखनी है और फिर वो जानकारी मुझे आपको शेयर करनी है। दो, अगर आपको अब्दुल कलाम से मिलने का मौका मिले तो आप उनसे क्या पूछेंगे, संवाद रूप में लिखे। देखो, अब अब्दुल कलाम जी तो बेचारे उनका इंतकाल हो गया, उनका देहांत हो गया, वो स्वर्गवासी हो गए। तो यहाँ पे वो जब थे उस वक्त ये प्रश्न पूछा गया था, अगर आपको अब्दुल कलाम से मिलने का मौका मिले तो आप उनसे क्या पूछेंगे, संवाद रूप में लिखे। तो हम मानेंगे कि भाई अब्दुल कलाम उनके विचारों से, उनके कार्य से, जैसे अग्नि अग्निपंख प्रयोगशाला का उन्होंने उपक्रम बनाया था स्कूल के लिए, क्योंकि उसने मिसाइल मैन कहा जाता है। उन्होंने वैज्ञानिकता के माध्यम से कई मिसाइल बनाए जिनका ज्ञान उन्होंने हासिल किया था। तो आज भी हम मानेंगे कि अब्दुल कलाम हमारे में उनसे कार्य के माध्यम से, उनकी सच्ची नींव के माध्यम से, उनके उस बड़प्पन के माध्यम से, वो पढ़ाई के माध्यम से आज भी हमारे में मौजूद है। तो उन्हें लेकर हम क्या करेंगे, छोटे छोटे संवाद लिखेंगे। इन संवादों को आपको क्या करना है, लिखकर मुझे व्हाट्सएप के माध्यम से भेजना है। तीन, अब्दुल कलाम के बारे में इंटरनेट से विस्तार से जाने और उनकी महत्वपूर्ण उपलब्धियों की सूची बनाए। देखो, ये जो तीन उपक्रम दिए ना आपको, अब्दुल कलाम के बारे में, इंटरनेट के बारे में, उनकी जीवन परिचय लीजिए, जैसे उनका पूरा नाम, क्या करते थे, कहाँ पढ़ते थे, और उनके आदर्श शिक्षक कौन थे, उसके बाद उन्होंने क्या कार्य किया, वैज्ञानिकता के माध्यम से क्या कार्य किया, शिक्षक की हैसियत के माध्यम से क्या किया, राष्ट्रपति होने के बाद उन्होंने क्या किया। इस तरह से उनके जीवन का परिचय आप लोग इंटरनेट के माध्यम से विस्तारता से लेकर उसके ऊपर आप लोग कम से कम 20 वाक्य लिखकर मुझे आप लोग व्हाट्सएप के माध्यम से सेंड करें। हम्म? तो यहाँ पे यादों के झरोखे से इस पाठ का अध्ययन यहाँ पे हम समाप्त करते हैं। इस पाठ के अंतर्गत हमने कठिन शब्दार्थ, पाठबोध, उसमें मौखिक लिखित प्रश्न, उसके बाद सोचे और बताए, भाषा ज्ञान और फिर उसके बाद आखिर में कुछ करने को ऐसे उपक्रम की जानकारी ली। यहाँ पर हम रुकते हैं। धन्यवाद।